प्यारे बच्चों, आज के टॉपिक में हम कक्षा आठवीं Ncert Math का प्रश्नावली 2.4 हल करेंगे, जो कि अध्याय 2 से लिया गया है। आप सभी लोगों से विनम्र निवेदन है कि यदि आप लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, साथ में बगल में बेल आइकन भी दबा लें, जिससे इसी प्रकार के नए-नए वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक समय से पहुंचती रहे। तो आइए अपने टॉपिक की शुरुआत करते हैं। आपके सामने प्रश्न 3 दिया गया है। दो अंकों वाली दी गई एक संख्या के अंकों का योग 9 है। इस संख्या के अंकों के स्थान बदलकर प्राप्त संख्या दी गई संख्या से 27 अधिक है। दी गई संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए प्रश्न समझिए कि मान लीजिए कोई एक संख्या है जो दो अंकों से मिलकर बनी है, तो यहाँ जब संख्या की बात आती है तो इससे स्पष्ट हो जाता है कि जब दो अंकों वाली संख्या है तो उसमें इकाई और दहाई का अंक होगा। लेकिन दिया गया है कि उनका जो योग है, मतलब दोनों अंकों का योग इकाई और दहाई का मिला करके जो है तो 9 दिया गया है। फिर दिया गया है कि यदि इस संख्या के अंकों के यदि हम स्थान बदल देते हैं, मतलब इकाई को दहाई के जगह और दहाई को इकाई के जगह लिख देते हैं, तो जितनी प्राप्त संख्या है वो जो है तो दी गई संख्या से 27 अधिक है। मतलब जब संख्या के अंकों का स्थान बदल देते हैं तो जो नई संख्या मिलती है तो जो पहले संख्या मूल संख्या थी उससे जो है तो 27 जो है तो अधिक हो जाती है। तो हमें बताना है कि वह संख्याएं कौन सी है। तो आइए इसे हल करते हैं। लिखते हैं, माना इकाई का अंक x है, तब दहाई का अंक हो जाएगा, दहाई का अंक बराबर हो जाएगा। देखिए हमने इकाई का अंक x मान लिया और दहाई का अंक अब हमें मालूम नहीं है, तो जब इकाई का अंक मालूम हो गया और ये पता है कि इकाई और दहाई दोनों का योग जो है तो कितना आ रहा, 9 आ रहा, तो यदि हम कुल योग में इकाई का अंक यदि x घटा देते हैं तो हमें दहाई का अंक मिल जाएगा। तो 9 में से हम क्या करेंगे, x घटा देंगे और यही जो है तो क्या हो जाएगा, दहाई का अंक हो जाएगा। तब जो है तो मूल संख्या बन जाएगी, मूल संख्या बराबर हो जाएगी। मूल संख्या कैसे बनेगी, दहाई का अंक और दहाई का अंक प्लस इकाई का अंक, ये मूल संख्या बन जाएगी। इकाई का अंक तो देखिए मूल संख्या बराबर दहाई का अंक प्लस इकाई का अंक। तो दहाई का अंक कितना है देखिए यहाँ नौ माइनस यक्स, तो दहाई के अंक में हम क्या करेंगे, दस का गुणा कर देंगे तो दस नौ माइनस यक्स हो जाएगा, क्योंकि दहाई का मान कितना होता है दस होता है, तो इसके साथ हम दस का गुणा कर देंगे और प्लस है तो प्लस कर दिए। इकाई का अंक कितना है यक्स है, तो इकाई का मान एक होता है, तो हम यक्स के साथ एक का गुणा करेंगे तो कितना आएगा, यक्स ही आएगा, यक्स एक कम यक्स आ गया। तो यहाँ आ जाएगा। देखिए अब हम इसको सॉल्व कर लेंगे तो ये जब ब्रैकेट हटाएंगे तो दस का नौ में भी गुणा होगा और दस का यक्स में भी होगा, तो दस नैया नब्बे हो गया, माइनस दस का यक्स में करेंगे तो दस यक्स हो जाएगा और प्लस ये यक्स है ही, तो बराबर कितना हो गया नब्बे, यहाँ लिख देंगे देखिए नब्बे, और ये माइनस प्लस जो है तो यहाँ घट जाएगा और चिन्ह जो है तो बड़ी संख्या में जो लगा रहता है तो वही हो जाएगा। तो दस में से हम दस यक्स में से एक यक्स घटा देंगे तो नौ नौ यक्स आएगा और चिन्ह जो है तो किसका रहेगा, माइनस का, तो माइनस हम कितना कर दिए नौ यक्स कर दिए। तो ये जो है तो मूल संख्या आ गई, मतलब पुरानी संख्या जब हम जो है तो अंकों को नहीं बदले हैं तब। अब यहाँ लिखते हैं, यहाँ दिया था कि अंकों के स्थान बदलकर, तो यहाँ लिखते हैं अंकों का स्थान बदलने पर बनी नई संख्या, अंकों का स्थान बदलने बदलने पर बनी नई संख्या, बनी नई संख्या। जब हम अंकों का स्थान बदल देंगे तो जो नई संख्या बनेगी उसको भी हम जो है तो लिख लेते हैं। तो देखिए कितना हो जाएगा, अंकों का जब स्थान बदल देंगे तो बराबर ये दस है दहाई, तो दहाई की जगह आप कितना लिख देंगे यक्स, तो दहाई के साथ मतलब दस के साथ यक्स का गुणा कर देंगे और प्लस अब इकाई मतलब दहाई को जो है तो इकाई की जगह, तो दहाई ये था, ये नौ माइनस यक्स था, तो इसको हम इकाई की जगह रख देंगे। तो नौ माइनस यक्स को हम एक के साथ गुणा करेंगे तो कितना आएगा, नौ माइनस यक्स ही आएगा। तो हम इसको ऐसे यहाँ लिख दिए तो बराबर देखिए कितना आ जाएगा, दस यक्स का गुणा करेंगे तो दस यक्स ही आएगा और प्लस है ये नौ माइनस यक्स हो गया। तो यहाँ देखिए कितना लिख देंगे, दस यक्स में एक यक्स घट जाएगा तो कितना आ जाएगा नौ यक्स, और ये प्लस नौ था तो यहाँ हम नौ लिख दिए। दस यक्स में एक यक्स घटा दिए तो नौ यक्स हो गया और ये प्लस नौ है तो नौ। अब लिखेंगे प्रश्नानुसार जो प्रश्न कह रहा था, प्रश्नानुसार प्रश्नानुसार क्या कह रहा है देखिए कि जब स्थान हम बदल देते हैं संख्या के अंकों का तो प्राप्त संख्या दी गई संख्या से 27 अधिक हो जाती है। मतलब जो नई संख्या है तो वो मूल संख्या जो पहले बनी थी उससे 27 अधिक हो जाती है। तो यहाँ लिख देंगे नई संख्या बराबर मूल संख्या प्लस सत्ताईस, मतलब सत्ताईस क्या हो जाती है, अधिक हो जाती है, तो सत्ताईस यहाँ हम लिख देंगे। तो नई संख्या देखिए कितना था, ये नई संख्या नौ एक्स प्लस नौ है, तो नौ एक्स प्लस यहाँ हम नौ लिख दिए बराबर मूल संख्या कितनी है, मूल संख्या यहाँ हम नब्बे माइनस नौ एक्स माने हैं, तो ये लिख दिए नब्बे माइनस नौ एक्स और प्लस ये सत्ताईस है तो सत्ताईस लिख दिए। अब देखिए यहाँ क्या करेंगे हम, यक्स यक्स वालों को जो है तो एक तरफ लिख लेंगे और संख्या संख्या वालों को हम एक तरफ। सबसे पहले हम नौ यक्स ये कर दिए, देखिए इसको लिख लिए नौ यक्स, और ये माइनस में है इधर आएगा तो प्लस में हो जाएगा, प्लस नौ यक्स हो जाएगा बराबर ये नब्बे प्लस सत्ताईस है तो हम नब्बे प्लस सत्ताईस लिख दिए, या कि हम इसको क्या करते हैं यहाँ जोड़ देते हैं यहीं डायरेक्ट, क्योंकि ये प्लस प्लस में है, नब्बे और प्लस सत्ताईस प्लस में है तो कितना आ जाएगा सात और नौ और दो कितना हो जाएगा ग्यारह, एक सौ सत्रह। और ये प्लस नौ था, इसको हम पक्षांतरित करेंगे, दाईं ओर ले जाएंगे तो प्लस में है तो माइनस में हो जाएगा, तो माइनस नौ हो जाएगा। तो देखिए नौ एक्स नौ एक्स जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा यहाँ अठारह एक्स हो जाएगा ये, और बराबर एक सौ सत्रह में और नौ घटा देंगे यहाँ तो कितना आ जाएगा एक सौ छः आ जाएगा। तो यक्स बराबर आ जाएगा एक सौ छः बटे अठारह, तो अठारह छक्के कितना होता है एक सौ आठ, यक्स बराबर आ गया छः। तो यक्स बराबर कितना आ गया छः, और यक्स हम किसको माने थे इकाई का अंक, तो इकाई का अंक कितना हो जाएगा यहाँ देखिए इकाई का अंक यक्स बराबर छः, और दहाई का अंक कितना हो जाएगा, दहाई का अंक कितना माने थे दहाई का अंक नौ माइनस यक्स, तो नौ लिख दिए, और यक्स का मान कितना आया है छः, तो नौ में छः घटा दिए, तो नौ में छः घटा देंगे तो कितना आ जाएगा तीन। और तब संख्या कितनी हमको प्राप्त हो जाएगी, संख्या हम कितना माने थे यहाँ नब्बे माइनस नौ यक्स, तो यहाँ लिख देते हैं, या कि यहीं से देखिए आंसर आ गया, ये इकाई का अंक है और ये दहाई का अंक है, तो इकाई के अंक की जगह हम छः लिख देंगे और दहाई के अंक की जगह तीन लिख देंगे, तो छत्तीस जो है तो संख्या जो है तो बन जाएगी। यहाँ इसको हम हल करके भी लिख सकते हैं, तो संख्या बराबर हो जाएगा, संख्या बराबर कितना है, नब्बे माइनस नौ यक्स है। तो देखिए नब्बे लिखे हम, माइनस हो गया नौ और यक्स का मान कितना आया है छः, तो बराबर नब्बे माइनस नौ छक्के चौवन, तो नब्बे में चौवन घटा देंगे तो देखिए कितना आ जाएगा, यहाँ छत्तीस आ जाएगा और यही जो है तो आंसर हो गया। अतः वह संख्या क्या होगी, छत्तीस होगी। इस तरह से जो है तो हम इस प्रश्न को जो है तो हल कर सकते हैं। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद जो है तो आपको जस्ट नेक्स्ट क्वेश्चन जो है तो बताते हैं। अब प्रश्न चार है, ये जो है तो सेम प्रश्न तीन के जैसा ही है, इसमें थोड़ा सा परिवर्तन है। तो आइए देखते हैं कि ये प्रश्न क्या है। दिया है कि दो अंकों वाली दी गई संख्या में एक अंक दूसरे का तीन गुना है, इसके अंकों के स्थान बदलकर प्राप्त संख्या को दी गई संख्या में जोड़ने पर अठासी प्राप्त होता है, दी गई संख्या ज्ञात कीजिए। इसको थोड़ा अच्छे से समझने का प्रयास करिए कि कोई दो अंकों वाली संख्या है, अब इसमें भी इकाई और दहाई का अंक होगा, लेकिन ये दिया है कि एक अंक जो है, चाहे आप इकाई मान लीजिए या कि दहाई मान लीजिए, तो एक अंक जो है तो दूसरे का क्या है, तीन गुना है। यदि इसके अंकों के स्थान को बदल दें, मतलब इकाई को दहाई की जगह और दहाई को इकाई की जगह, तो जो हमें नई संख्या प्राप्त होगी वो पुरानी संख्या से, मतलब दी गई मूल संख्या से जोड़ने पर अट्ठासी प्राप्त होगी। तो दी गई हमें जो है तो संख्या बताना है कि कौन सी है। तो आइए इसे हल करेंगे तो ये ज़्यादा समझ में जो है तो आएगा। तो लिखते हैं कि माना इकाई का अंक यक्स है, इकाई का अंक यक्स है, तब दहाई का अंक कितना हो जाएगा, दहाई का अंक, दहाई का अंक बराबर हो जाएगा, देखिए क्या है, एक अंक दूसरे का तीन गुना है, तो दहाई के अंक को हम इकाई के अंक का क्या कर देंगे, तीन गुना कर देंगे, तो कितना आ जाएगा, तीन यक्स। इस तरह हो गया। तो मूल संख्या कितनी बन जाएगी, मूल संख्या बराबर बन जाएगी, देखिए हम लिख देंगे इकाई का अंक, इकाई का दहाई का अंक, दहाई का अंक प्लस इकाई का अंक, इकाई का अंक। तो देखिए कितना हो जाएगा, दहाई का अंक हम कितना माने हैं तीन यक्स, तो तीन यक्स में हम दस का गुणा कर देंगे क्योंकि दहाई में है ये तीन यक्स, और इकाई का अंक यक्स है तो यक्स में हम एक का गुणा कर देंगे, इकाई में है ये तो, तो कितना हो जाएगा दस का तीन यक्स में करेंगे तो तीस यक्स और प्लस यक्स का एक में करेंगे तो यक्स। अब इसको हम देखिए लिख सकते हैं तीस यक्स में यक्स जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा इकतीस यक्स हो गया। अब यहाँ लिखते हैं जैसे कि दिया था कि अंकों के स्थान बदलने पर प्राप्त संख्या, तो यहाँ हम अंकों को बदल देते हैं, अंकों को बदलने पर, बदलने पर प्राप्त नई संख्या, प्राप्त नई संख्या तो कितनी हो जाएगी। देखिए अंकों को जब हम बदल देंगे, इकाई को दहाई की जगह और दहाई को इकाई की जगह जो है तो लिख देंगे। तो यहाँ हम दस के साथ जो है तो इकाई के अंक का यक्स का गुणा जो है तो करेंगे और प्लस जो तीन यक्स है तो तीन यक्स को हम इकाई में रख देंगे, एक के साथ गुणा करेंगे तो दस यक्स का यक्स में करेंगे तो दस यक्स आएगा, प्लस तीन यक्स का यक्स में करेंगे तो तीन यक्स आएगा, तो बराबर कितना आ जाएगा, दस यक्स में तीन यक्स जोड़ देंगे तो आ जाएगा तेरह यक्स। अब इसको हम जैसे प्रश्न बोल रहा था उस तरह लिख लेंगे प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार क्या कह रहा कि दिया है कि इसके अंकों के स्थान बदलकर जो प्राप्त संख्या, मतलब जो नई संख्या है जो हम अंकों को बदलकर प्राप्त किए हैं, तो वो दी गई संख्या में यदि उसको जोड़ देते हैं, मतलब नई संख्या को यदि हम मूल संख्या के साथ जोड़ देते हैं जो पहले संख्या थी, तो अठासी प्राप्त होता है। तो प्रश्नानुसार लिख देते हैं नई संख्या प्लस मूल संख्या बराबर कितना प्राप्त होता है, अठासी। तो नई संख्या देखिए यहाँ कितनी है, तेरह एक्स है, तो हम तेरह एक्स लिख देंगे। और मूल संख्या कितनी थी, इकतीस एक्स, तो हम इकतीस एक्स यहाँ लिख देंगे और बराबर किसके है, अठासी के। तो इन दोनों को जोड़ देंगे तो तीन एक चार और यहाँ भी जोड़ेंगे तो चार चवालीस एक्स बराबर आ गया अठासी। तो यक्स इक्वल आ गया अठासी बटे चवालीस, तो चवालीस दूना कितना होता है अठासी, तो यक्स बराबर हो गया दो। तो ये जो यक्स बराबर दो आया है तो ये इकाई का अंक आया है, तो यहाँ लिख देंगे इकाई का अंक, इकाई का अंक यक्स बराबर कितना हो जाएगा? दो। और दहाई का अंक कितना हो जाएगा? दहाई का अंक कितना माने थे यहाँ? तीन यक्स बराबर तीन यक्स बराबर हो जाएगा तीन गुणे यक्स का मान कितना आया है? दो, तीन दूनी छः। तो इकाई के अंक की जगह कितना लिख देंगे? दो, और दहाई के अंक की जगह छः लिख देंगे तो संख्या बासठ बन जाएगी। या कि इसको हम लिख सकते हैं जो संख्या थी मूल संख्या तो कितनी थी देखिए यहाँ इकतीस यक्स थी, तो हम यहाँ लिख देंगे इकतीस यक्स तो बराबर इकतीस और यक्स का मान कितना आया है दो, तो इकतीस का दो में गुणा कर देंगे तो बासठ, तो यही आंसर आ जाएगा। यहाँ लिख देंगे कि अतः वह संख्या जो है तो बासठ होगी। इस प्रकार से जो है तो प्रश्न चार भी आपका कंप्लीट होता है। बच्चों, मैं आशा करता हूं कि आपको दोनों क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे। यदि आपके मन में कोई सस्पेंस हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, और यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, अपने सभी दोस्तों तक शेयर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।